वेल्कम टू माई यूट्यूब चेनल हबू का कीचन आज हम डिफ्रन स्टाइल से मटन कॉर्मा बनाएंगे ये बहुती अमेजिंग और बहुती टेस्टी रेसिपी है तो इस रेसिपी को आप एक बार जरू ट्राइ करें हमेजा की तरह रेसिपी पसंद आए तो मेरी चेनल को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब जरूर करें मटन कॉर्मा बनाने के लिए सबसे पहले पेश्ट रेड़ी करते हैं एक मिक्सिजर में तीन से चार बड़े चम्मच हरा धनिया पांच से साथ लसन की कल्या पांच से साथ छोटे टुकडे अधरक के पांच से साथ छोटे टुकडे सुखा हुआ कोप्रा आप फ्रेश कोकनट का भी इस्तमाल कर सकते हैं चार हरी मिर्च और दो बड़े चम्मच जितना पानी एट करके इसकी स्मूथ पेश्ट बना लेंगे पेश्ट रेड़ी है अब हम मटन मेरिनेट करते हैं मटन मेरिनेट करने के लिए एक बावल में एक किलो मटन स्वादनुसाद नमक आदा छोटा चम्मच हल्दी हमने जो पेश्ट बनाई थी वो हम आधी एड करेंगे और आधी हम ग्रेवी के लिए इस्तिमाल करेंगे एक सो पचास ग्राम दही एड करेंगे दही को अच्छी तरह से फेट कर एड करे मटन को अच्छे तरहा से मिक्स करके इसे दो घंटे के लिए मेरिनेट करेंगे मटन को दो घंटे मेरिनेट करने के बाद एक कुकर में 5-6 बड़े चमच ओयल एक बड़ा चमच जीरा दो बड़ी इलाईची तीन से चार छोटी इलाईची और 3-4 छोटे टुक्रे तचके एड़ करेंगे इसे एक से दो मिनिट के लिए खुश भूआने तक फ्राइड करेंगे अब हम इसमें 2 मेडियम सेच की बारिक कटी हुई प्याज एड़ करेंगे प्याज को मीडियम फ्लेम पर फ्राइड करेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे प्याच गोल्डन ब्राउन हो गई है अब हम इसमें बनाई हुई पेस्ट एड़ करेंगे पेस्ट एड़ करने के बाद इसे दो से तीन मिनिट हाई फ्लेम पर भूनेंगे और इसे ड्राई कर लेंगे अच्छी तरह से भून लेने के बाद बागी के मसाले एड़ करेंगे आधा छोटा चमच हल्दी दो छोटे चमच लाल मिर्च पाउडर दो छोटे चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दो छोटे चमच धन्या पाउडर एक बड़ा चमच भुना हुआ जीरा पाउडर और एक छोटा चमच गरम मसाला पाउडर एड़ करेंगे दो से तीन बड़े चमच चितना पानी एड़ करेंगे पानी एड़ करने के बाद इसे अच्छी तरह से भूनेंगे और इसे ड्राई कर लेंगे मसाले को अच्छी तरह से भून लेने के बाद मेरिनेट किया हुआ मटनेट करेंगे और मटन एड़ करने के बाद इसे हाई फ्लेम पर तीन से पांच मिनिट के लिए भूनेंगे और भून लेने के बाद एक कप पानी एड़ करेंगे पानी एड़ करने के बाद धक्करी से मटन को खोने तक पकाएंगे मटन अच्छी तरहा से कोख हो गया है और इसकी ग्रेवी रीच और टेश्टी बनी है अब मटन पर हम तड़का लगाएंगे और इसके लिए दो बड़े चमच गी घी गरम हो जाने के बाद एक छोटा चमच कसूरी मेथी और एक चुटकी गरम मसाला एड़ करेंगे खुश्बू आने तक इसे फ्राइ करेंगे तड़का रेड़ी है अब हम इसे मटन पर एड़ करेंगे अब इसमें एक बड़े चमच निम्बू का रसेट करेंगे दो से तीन बड़े चमच बारी कटा हुआ हरा धनिया हरा धनिया एड़ करने के बाद इसे एक मिनित के लिए कुक करेंगे मटन कॉर्मा रेड़ी है सव करने के लिए अगर आपको मटन कॉर्मा की रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू फोर वोचिंग